नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों मैं फिर हाजिर हूं आप लोगों के सामने Yes Bank के एक और नए वीडियो के साथ। दोस्तों जब भी Yes Bank से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ अपडेट होती है तो मैं कोशिश करता हूं कि सबसे पहले वो न्यूज़ जो है आप तक पहुंचे, ताकि आप जो है Yes Bank में घबराएं नहीं और आपको थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहे। तो बने रहिए अंत तक और वीडियो को पूरा जरूर देखिए। देखिए दोस्तों, Yes Bank में तो भयंकर तेज़ी आनी तो निश्चित है, लेकिन इसके लिए थोड़ा पेशेंस, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा इस बैंक को। और आज देखिए बैंक में एक बहुत बड़ी डील हुई है। बैंक ने जो है बी BSE, आप जानते होंगे यदि आप स्टॉक मार्केट में काम करते हैं तो आप BSE को भूल जाएं, ये तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि आज जो है BSE joins hands with Yes Bank to empower S M E S. अब इसका मतलब क्या होता है कि जो BSE इंडिया में देखिए दो स्टॉक एक्सचेंज है, एक है एनएसई और एक है BSE। जो BSE है दोस्तों उसका हेडक्वार्टर मुंबई यानी कि बॉम्बे में है और BSE का पूरा नाम है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। अब S B I, H D F C, I C I के बाद इसने जो है Yes Bank से डील की है, Yes Bank से हाथ मिलाया है। और किस लिए? एम एस एम ई के इंटरप्राइज यानी कि स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस को जो है इनकरेज करने के लिए जो है, उनको मोटिवेशन देने के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए, उनको एम्पावर देने के लिए जो है BSE ने जो है Yes Bank के साथ जो है हैंड हैंडअप किया है, हाथ मिलाया है, ताकि ये दोनों मिलकर जो है जो छोटे और लघु उद्योग वाले जो बिजनेसमैन हैं, जो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज हैं, उनको जो है आगे लाया जाए और उनको उनके साथ जो है मजबूती के साथ खड़ा हो, हो आ, खड़े होकर उनके साथ काम किया जाए, ताकि वो जो है इस स्टॉक मार्केट में आए और अपना काम अच्छे से करें। देखिए जो इसके हेड हैं BSE के, BSE एसएमई के जो हेड है मिस्टर अजय ठाकुर, उन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि इस डील से Yes Bank और BSE के इस हैंड अप डील से जो है काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा जो है एसएमई वालों को होगा, यानी कि स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज यानी जो मीडियम जो मध्यम वर्ग के जो व्यापारी हैं उनको जो है काफ़ी अच्छा ये डील जो है उन लोगों के लिए साबित होगी। तो ये जो डील हुई है दोस्तों BSE और Yes Bank में, ये Yes Bank के लिए तो अच्छी ही है और ख़ासकर उनके लिए जिन्होंने Yes Bank में पैसे को अपना इन्वेस्ट किया है, क्योंकि उन लोगों को ऐसे ही न्यूज़ की तलाश थी और Yes Bank को बड़ा धमाल होने में, Yes Bank में बड़ा धमाल होने के लिए ये न्यूज़ जो है काफ़ी है दोस्तों। यदि आप स्टॉक मार्केट में काम करते हैं तो आप भूल नहीं सकते कि BSE जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जो है जो सेंसेक्स को मेंटेन मेंटेन करता है और एनएसई यानी कि निफ्टी फिफ्टी को मेंटेन करता है। तो BSE में जो, जो टॉप थर्टी कंपनियां होती हैं, जो टॉप तीस कंपनियां होती हैं, उनको जो है BSE का सूच सेंसेक्स बोलते हैं। सेंसेक्स सेंसेक्स जो है एक सूचकांक होता है, इंडेक्स होता है, जो टॉप जो टॉप तीस कंपनियों का एक इंडेक्स होता है। तो उसने जो है BSE ने जो है अब Yes Bank के साथ डील की है, तो आप यहाँ पर आप रिलैक्स हो सकते हैं, बिल्कुल आराम से निश्चिंत हो सकते हैं, क्योंकि Yes Bank में जो आपने पैसा इन्वेस्ट किया है अब वो डूबने वाला नहीं है, क्योंकि Yes Bank में डील के बाद डील होती हुई आपको नज़र आ रही है।
तो वीडियो में और भी एनालिटिक करेंगे, Yes Bank के किसी अन्य फैक्टर पर भी बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक पूरा जरूर देखिए, तभी जाकर आपको सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। देखिए, कल ये स्टॉक तेरह रुपये पैंतीस पैसे पे क्लोज हुआ था और आज की डेट में ये पंद्रह पैसे बढ़त के साथ जो है ओपन हुआ। तेरह रुपये पचास पैसे के साथ गैप अप ओपनिंग हुई। तेरह रुपये पचासी पैसे Yes Bank ने अपना आज का हाई बनाया। तेरह रुपये पैंतीस पैसे इसका लो रहा और तेरह रुपये पचपन पैसे पे एक क्लोज हुआ। कल की क्लोजिंग से आज जो है बीस पैसे अधिक क्लोज हुआ। आज की डेट में तीन करोड़ बयासी लाख बहत्तर हज़ार एक सौ तिरासी की क्वांटिटी में Yes Bank के शेयर ट्रेड किए गए हैं, जिसमें से एक करोड़ छप्पन लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ छियासी शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है, यानी तकरीबन चालीस दशमलव सतासी परसेंट की डिलीवरी जो है आज की ट्रेडिंग सेशन में जो है उठा उठती हुई दिखी Yes Bank के स्टॉक में। हालांकि अगर आप कंपैरिजन करें पिछले डिलीवरी डेटा पर, तो आज का जो डिलीवरी डेटा है कल के मुताबिक जो है आज अधिक है। और आज जो क्लोजिंग हुई है Yes Bank में वो जो है बढ़त के साथ क्लोजिंग हुई है और ये जो है आज अपने ओपनिंग प्राइस से जो है ऊपर जो है क्लोज हुआ है। तो ये जो है Yes Bank के लिए एक बहुत ही अच्छा शुभ संकेत है कि आने वाले टाइम में Yes Bank में तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। अब बात करेंगे दोस्तों Yes Bank के कोर बिजनेस एवं कोर वैल्यू के बारे में कि Yes Bank के Yes Bank का जो स्टॉक है उसकी मूल वैल्यू क्या है, उसका कोर वैल्यू क्या है, उसका कोर बिजनेस क्या है। दोस्तों अभी फिलहाल ये शेयर दोस्तों आपको तेरह साढ़े तेरह रुपये के ऊपर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। पिछले एक महीने पिछले एक महीने में ये शेयर जो है एक बार सत्रह रुपये पंद्रह पैसे पे भी गया था, लेकिन उसके बाद इसमें लगातार गिरावट देखने को मिली और इस गिरावट का कारण Yes Bank पर कोई बुरी न्यूज़ नहीं थी, कोई ऐसी बैड न्यूज़ नहीं थी जिसके कारण जो है गिरावट बनी हुई थी। ये गिरावट दोस्तों ग्लोबल मार्केट के चलती थी और ग्लोबल मार्केट में अब तेज़ी लौट चुकी है, तो Yes Bank में भी आपको तेज़ी देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं इसके फाइनेंशियल प्रोफाइल की। देखिए, कुछ दिन पहले इसमें पंद्रह पंद्रह दिन पहले इसमें दो, दोस्तों लगातार जो है छः सात न्यूज़ बड़ी बड़ी निकल के आ रही है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा कि S B I life insurance, S B I यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो एक मिनी ब्रांच है S B I life insurance जो जीवन पॉलिसी बेचती है, उसने जो है एस, Yes Bank के साथ डील किया। फिर इंडिया की नंबर वन प्राइवेट सेक्टर की बैंक जो है, इंडिया की नंबर वन प्राइवेट बैंक जो है H D F C life ने जो है Yes Bank के साथ हाथ मिलाया, ताकि ये जो है H D F C life के जो इंश्योरेंस पॉलिसी है, Yes Bank और H D F C life दोनों मिलकर जो है पूरे देश में इस व्यापार को चालू करें और दोनों एक साथ मिलकर इंश्योरेंस पॉलिसी को बेचें। तो H D F C life जहां पर एक प्राइवेट सेक्टर बैंक है और दूसरा एस बी आई लाइफ जहां पर इंश्योरेंस का काम करते हैं दोनों, और एस बी आई लाइफ जो है गवर्नमेंट सेक्टर का बैंक है। तो गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों आ रहे हैं Yes Bank में। और आज जो दोस्तों न्यूज़ निकली है वो स्टॉक एक्सचेंज, आप सोच सकते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज कितना बड़ा ये डील है, क्योंकि बीएसई और एनएसई इंडिया में दो ही स्टॉक एक्सचेंज है, एक है बीएसई और एक है एनएसई। तो बीएसई यानी कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के साथ जो इसकी Yes Bank के साथ जो हैंडअप्स डील हुई है, ये कितनी बड़ी डील हुई है आप खुद सोच सकते हैं। तो जो लोग ये बोल रहे थे कि Yes Bank का शेयर दस रुपये पे आ जाएगा, नौ रुपये पे आ जाएगा, पाँच रुपये पे आ जाएगा, तो आप क्या करोगे। लेकिन फिर भी मैं आपको मोटिवेट करता था। जब इसका शेयर दोस्तों ग्यारह रुपये के प्राइस पर आया था, ग्यारह रुपये पंद्रह पैसे के प्राइस पे आया था, फिर सत्रह रुपये पे गया, फिर सत्रह रुपये से टूटने के बाद दोस्तों ये चौदह रुपये पंद्रह, चौदह रुपये, तेरह रुपये बीस पैसे पे आया था। फिर भी मैंने आपका उत्साहवर्धन किया, आपको मोटिवेट किया कि किसी भी कीमत पे, आपने मेरा एक वीडियो देखा होगा कि यदि Yes Bank का शेयर एक रुपया भी हो जाए तभी आपको बेचना नहीं है। और एक आपसे एक मैंने फीडबैक मांगा था कि Yes Bank के शेयर में Yes Bank को क्या करना चाहिए, क्या इसको बेच देना चाहिए। आप लोगों ने उसे बहुत अच्छे से प्यार दिया और उस वीडियो को लाइक किया और आप लोगों ने फीडबैक दिया कि नहीं, Yes Bank को हम कभी नहीं बेचेंगे। और बहुत से लोगों ने कमेंट किया कि Yes Bank को हमने दस साल कुछ भी हो जाए मैं बेचूंगा नहीं, पाँच साल हो जाए कुछ भी मैं बेचूंगा नहीं, दो साल कुछ भी हो जाए मैं बेचूंगा नहीं। यानी कि जिन्होंने, जिन लोगों ने, जिन रिटेल भाइयों ने अपना पैसा Yes Bank में इन्वेस्ट किया है वो ट्रेडिंग के पर्पज़ से तो इन्वेस्ट नहीं किया है, ये उस फीडबैक से तो मुझे पता चल गया। और आप भी Yes Bank के स्टॉक में यदि अपने पैसे को लगाए हैं तो आप इसलिए लगाए हैं ताकि आप इस स्टॉक को जो है लंबे समय तक ले जाएं, यानी कि दो साल, चार साल, पाँच साल के बाद ले जाएं। इसीलिए आपने Yes Bank के स्टॉक को जो है इतने कम प्राइस पर बाई किया है। तो इस बाइंग का आपका सीधा-सीधा एक ही मतलब होता है कि आप Yes Bank के स्टॉक को जो है लंबे समय के लिए होल्ड रखना चाहते हैं। तो एक बहुत अच्छी बात है। देखिए, जो बैंक को काम करना चाहिए, जो इसके Yes Bank के सीईओ एंड एमडी है मिस्टर प्रशांत कुमार, मैं बार-बार हर एक वीडियो में उनका नाम लेता हूं क्योंकि वो इंसान जब से इस एमडी पद पर ज्वाइन हुआ है, जब से सीईओ का कार्यभार संभाला है Yes Bank में, तब से वो लगातार जो है एक के बाद एक डील करते हुए वो नज़र आ रहे हैं। इतनी सारी डील हुई, पहले एस पहले Yes Bank ने S B I life insurance को ज्वाइन किया, फिर H D F C life insurance को ज्वाइन किया, फिर आई सी आई सी आई लॉम्बार्ड के साथ इसकी डील हुई, फिर एल आई सी ने इस, इसमें अपना स्टेक बढ़ाया, प्रमोटर भी इसकी तरफ आ रहे हैं। तो जितने मोतीलाल ओसवाल को देख लीजिए या अनिल सिंघवी को देख लीजिए, जब भी कोई इंटरव्यू होता है तो इंटरव्यू में क्या करते हैं, बाई का वो जो है खरीदने का सलाह देते हैं कि आप जितना ज़्यादा हो सके Yes Bank में माल को उठा लो, क्योंकि ये फिर जो है आपको लाइफ में दोबारा कभी नहीं मिलेगा। क्योंकि एक टाइम था कि Yes Bank का स्टॉक जो है सारे ट्रेडर और सारे स्टॉक मार्केटों का, मार्केट वालों के लिए एक चहेता शेयर था और ये शेयर दोस्तों 400 के ऊपर जो है ट्रेड करता हुआ आपको नजर आ रहा है। और वो 400 का शेयर दोस्तों आज चौदह रुपये पे आ रहा है, तो आपको ख़रीदने में दिक्कत है, क्योंकि जब स्टॉक का भाव 400 था तो उस समय तो आपने खरीदा ही, लेकिन अब जो लो आ गया है तो आपको डर लग रहा है। देखिए, इतिहास जो है हमेशा इतिहास को दोहराता है, आपको नहीं भूलना चाहिए। Yes Bank जरूर दोहराएगा इतिहास अपना, क्योंकि इसका जो काम है, जो इसके कार्य करने का तरीका है, जो इसका फंडामेंटल रूप से जो ये बैंक काम कर रहा है, बिल्कुल सही दिशा में काम कर रहा है, एक पॉजिटिव वे में काम कर रहा है, क्योंकि ये सभी बैंकों के साथ इसकी फाइनेंशियल डील हुई है और आईसीआरए ने भी इसकी रेटिंग बढ़ा दी है कि अब इसकी जो फाइनेंशियल प्रोफाइल है ये पहले से अच्छी हो चुकी है।
जो इसका जो है एल एफ एस, जो इसने आर बी आई का जो पचास हज़ार करोड़ रुपए का कर्जा था Yes Bank ने उसको भी चुकता कर दिया, आपको पता होना चाहिए। यानी अब धीरे धीरे इसके जो कर्जे हैं वो कम हो गए हैं और इसका जो एन पी ए रेट था अब भी Yes Bank में वो धीरे धीरे कम होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, जो Yes Bank के इन्वेस्टर के लिए एक बढ़िया संकेत है। तो I hope दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल Jk EduTech को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारा उत्साह बढ़ता रहे। जब भी कोई न्यूज़ आएगी दोस्तों Yes Bank से रिलेटेड, मैं कोशिश करता रहूँगा कि सबसे पहले न्यूज़ वो आप तक पहुँचे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।